नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों से मैंने वादा किया हुआ है कि मैं आप लोगों का 15 अक्टूबर से पहले सारा कोर्स कंप्लीट करा के, आप लोग को प्रैक्टिस करा के, सारे सॉल्व पेपर करा के आप लोग के सामने मैं सारे वीडियोस लेके आ जाऊंगा। तो उसी के तहत मैंने अभी काफ़ी वीडियोस अपलोड कर चुके हैं और आज मैं आप लोगों को मैथमेटिक्स के दो हज़ार सोलह में जितने तीस क्वेश्चन में से जो दस सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, जो कई बार रिपीट भी हो चुके हैं, मैंने और पेपर्स में देखा है और जिनको आने की संभावना है, उन क्वेश्चंस को मैंने चुना हुआ है। तो आज मैं आप लोगों के लिए उन क्वेश्चन को कराऊंगा। और अगर दोस्तों अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको ऐसी ही वीडियोस मिलती रहेंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए, आज हम आपके लिए दो हज़ार सोलह का सॉल्व पेपर कराने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला प्रश्न है, दो संख्याओं का योगफल तथा गुणनफल क्रमशः ग्यारह व अट्ठारह है, तब इन संख्याओं के व्युत्क्रमों का योग बताइए। तो दोस्तों ऐसे प्रश्न करने के लिए सबसे पहले हमें ये भी पता होना चाहिए कि संख्याएं क्या है। तो हम क्या करते हैं, मान लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे करेंगे माना संख्या x कॉमा वाई है, ठीक है। अगर हम संख्या x और y मान लिए तो देखिए क्या हो जाएगा, बोला है संख्याओं का योगफल, तो इसका मतलब x प्लस वाई कितना है, ग्यारह, और संख्याओं का गुणनफल मतलब x इंटू वाई कितना है, अट्ठारह है, ठीक है। अब देखिए, अब बोला है संख्याओं के व्युत्क्रमों का, ठीक है। व्युत्क्रम का क्या मतलब होता है, संख्या का उल्टा, यानी x का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, वन अपॉन एक्स, और y का क्या हो जाएगा, वन अपॉन वाई, ठीक है। तो अब देखिए इसमें ये था कि इन व्युत्क्रमों का योग बताना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए योग, तो अब इन दोनों को क्या करेंगे हम, इन दोनों को हम जोड़ देंगे, तो कितना आ जाएगा, देखिए x और y का हम एलसीएम लेंगे, तो x और y का LCM x y whole upon y का इसके साथ गुणा हो जाएगा और x का इसके साथ, तो क्या आ जाएगा x प्लस वाई या y प्लस एक्स, ठीक है। तो अब देखिए दोस्तों, x प्लस वाई की वैल्यू और x इंटू वाई की वैल्यू कहीं दी हुई है क्या, तो देखिए x प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, ग्यारह है, और x इंटू वाई की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, अट्ठारह है। तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, हमारा आंसर क्या आ गया, ग्यारह बटे अट्ठारह। तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
दोस्तों आप लोग कमेंट करते हैं तो हमें बहुत ही अच्छा लगता है। हम लोग, हमने आपके काफ़ी कमेंट्स पढ़ते हैं तो समझ लीजिए बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए आप प्लीज़ कमेंट किया कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम हो आप उसमें ज़रूर कमेंट किया कीजिए। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए यहाँ पे एक बटे तीन की पावर माइनस वन है, माइनस एक बटे चार की पावर माइनस वन है और इसकी होल पावर माइनस वन है। तो सबसे पहले आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि जैसे अगर कहीं दिया रहे कि मान लीजिए वन अपॉन एम दिया रहे, ठीक है, और इसकी होल पावर कितनी हो, माइनस एन हो, ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा, देखिए इसका पावर हो जाएगा m की पावर n, ठीक है, इसकी पावर क्या हो जाएगी, m की पावर n, ठीक है, तो इसका मतलब ये होता है। तो इसी तरीके से यहाँ पे देखिए एक बटे तीन है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, तीन की पावर वन हो जाएगी, माइनस देखिए यहाँ पे चार है तो ये चार की पावर कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए इसकी होल पावर, होल पावर कितनी है, माइनस वन है, ठीक है। अब तीन में से चार घटेगा कितना आ जाएगा दोस्तों, माइनस वन, ठीक है, बड़ा कौन है, चार है इसलिए, और पावर कितनी है, माइनस वन। अब देखिए माइनस वन और पावर कितनी है, माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा, ये इसका व्युत्क्रम हो जाएगा। जब माइनस रहेगा तो माइनस का मतलब व्युत्क्रम हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक बटे माइनस वन, ठीक है, की होल पावर वन हो जाएगी। तो इसका क्या मतलब निकलेगा, देखिए दोस्तों, अगर माइनस यहाँ पे है तो हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे माइनस से गुणा कर देंगे, जैसे यहाँ पे और यहाँ पे क्या किया, माइनस से हमने गुणा कर दिया, ठीक है, तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, माइनस वन। ये क्या हो गया, इसका आंसर हो गया। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न देखिए मित्रों, गणित सार संग्रह के लेखक हैं। तो गणित सार संग्रह के लेखक कौन है, तो इसके लेखक हैं महावीराचार्य। महावीराचार्य, ठीक है, इसके लेखक महावीराचार्य हैं। अगला प्रश्न देखिए, विभाजनी का प्रयोग किया जाता है। विभाजनी का मतलब बांटने का, तो बांटने का प्रयोग किस लिए किया जाता है, रेखाखंड की लंबाई ज्ञात करने के लिए, ठीक है। इसका प्रयोग किस लिए किया जाता है, रेखाखंड की लंबाई ज्ञात करने के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, पाई क्या है। देखिए ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पाई, क्योंकि ये कई बार पूछा जा चुका है। तो पाई क्या है, पाई एक अपरिमेय संख्या है। क्या है, अपरिमेय संख्या, ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, तो क्या होती है सबसे छोटी अभाज्य संख्या? सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। ठीक है, याद रखिएगा, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, 138 डिग्री के संपूरक का कोटिपूरक है, तो 138 डिग्री का संपूरक क्या हो जाएगा? हम 180 में से माइनस करेंगे, 180 माइनस 138 डिग्री कितना आ जाएगा मित्रों? बोलिए, 42 डिग्री आएगा। ठीक है, अब ये क्या हो गया, ये संपूरक वाला है ना। अब इस संपूरक क्या क्या निकालना है हमें, इस संपूरक का कोटिपूरक निकालना है। इस प्रश्न को ध्यान से देखिएगा, ठीक है, गलती करके बयालीस पे ऑप्शन पे टिक नहीं मारना है। अब इसका कोटिपूरक निकालेंगे तो बयालीस का कोटिपूरक क्या हो जाएगा, नब्बे से माइनस कर देंगे, नब्बे माइनस बयालीस कितना आ जाएगा, बोलिए, अड़तालीस। ठीक है, अड़तालीस डिग्री, ये क्या हो गया इसका कोटिपूरक। तो ये आपका ये प्रश्न सॉल्व। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से चार मीटर अधिक है तथा अर्ध परिमाप छत्तीस है, बाग की लंबाई बताइए। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या बड़ा है, चौड़ाई दिया हुआ है और लंबाई बड़ा है, तो मान लेंगे, माना चौड़ाई कितनी है, माना चौड़ाई x है, तो लंबाई क्या हो जाएगी, तो लंबाई हो जाएगी x प्लस फोर। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो लंबाई है चौड़ाई से कितनी है, चार ज़्यादा है। अब देखिए दिया है का अर्ध परिमाप छत्तीस दिया है। ठीक है, अर्ध परिमाप का क्या मतलब हुआ, परिमाप का आधा। देखिए परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप है, याद रखिएगा, परिमाप, आयत का परिमाप क्या होता है, टू एल प्लस बी। ठीक है, दो लंबाई प्लस चौड़ाई। ठीक है, अगर आप लोगों को फॉर्मूला नहीं याद रहे ना तो एक काम कर सकते हैं, जैसे ये आयत है, ठीक है, तो ये एक दो तीन चार, इन सभी की आप जोड़ देंगे तो इसका क्या आ जाएगा, परिमाप आ जाएगा। परिमाप का मतलब क्या होता है, सभी भुजाओं का योग। ठीक है, तो मान लीजिए आपका है, तो ठीक है, अब चलिए देखते हैं क्या करते हैं इसे। अब ये परिमाप है, अब बोला है अर्ध परिमाप। ठीक है, तो अर्ध परिमाप का क्या मतलब हो गया, यानी x plus x plus four ठीक है, बटा दो, ठीक है, अर्ध परिमाप है, बटा दो बराबर किसके हो जाएगा, छत्तीस के, ठीक है। अब देखिए ये दो को हम यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे, यहाँ से यहाँ तक जाएगा, एल एच एस से आर एच एस में तो क्या हो जाएगा, वहाँ पे गुणा हो जाएगा, क्यों, यहाँ पे भाग में है, तो क्या हो जाएगा देखिए टू, यहाँ इसको जोड़ दीजिए टू एक्स प्लस फोर बराबर कितना हो गया यहाँ पे बहत्तर, छत्तीस गुना बहत्तर। अब इस दो से हम चाहें तो इसको काट सकते हैं, ठीक है। अब देखिए पहले इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए या तो काट ही दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। आप यहाँ भी कट कर सकते थे। तो देखते हैं ये कितना हो जाएगा, चार एक्स प्लस आठ बराबर बहत्तर। अब चार एक्स है, आठ उधर माइनस हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, बहत्तर में से आठ गया तो चौंसठ, और x बराबर चौंसठ बटे चार, ठीक है। चार से चौंसठ कटेगा तो कितना आ जाएगा, सोलह, यानी x बराबर सोलह आ गया, यानी ये क्या हो गई, ये इसकी चौड़ाई हो गई। तो लंबाई बराबर क्या हो जाएगा मित्रों, लंबाई बराबर हो जाएगा सोलह प्लस चार बराबर बीस, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तीन की तीन क्रमागत गुणज संख्याओं का योग निन्यानवे है, ये गुणज कौन से होंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे गुणज दिया हुआ है और क्रमागत दिया हुआ है, ठीक है। वो किसका है, तीन का। तो मान लेते हैं पहली संख्या कितनी हो गई x, तो दूसरी संख्या क्या हो जाएगी x प्लस तीन, क्योंकि क्रमागत है और गुणज में है, तीन के गुणज में। तो अगली संख्या क्या हो जाएगी x प्लस छः। जैसे तीन का पढ़ा बढ़ते हैं, तीन, तीन दूनी छः, तीन त्रिक्का नौ, तो कितना बढ़ता है, तीन से पहले बार में तीन बढ़ता है, दूसरी बार में छः बढ़ता है, ठीक है। अब बोला है इन सभी, इन तीनों का योग कितना है, देखिए योग दिया हुआ है निन्यानवे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, x प्लस एक्स प्लस तीन प्लस एक्स प्लस छः बराबर कितना, निन्यानवे। ये तीनों तीन एक्स हो जाएंगे, तीन एक्स प्लस नौ बराबर कितना, निन्यानवे। इनको क्या करेंगे, देखिए तीन एक्स बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे नब्बे, ये उधर जाएगा प्लस में था उधर गया माइनस हो गया, नब्बे हो गया। अब x बराबर कितना आ गया देखिए नब्बे बटा तीन, यानी कितना आ गया ये तीस, ठीक है। अब देखिए x बराबर तीस आ गया, तो बाकी की संख्याएं क्या हो जाएंगी, तीस, तैंतीस और छत्तीस। तो ये आपका हो गया आंसर, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न जो कि कैलेंडर से है, ठीक है। कैलेंडर से प्रश्न पूछा जाता है, तो उसका देखते हैं क्या है प्रश्न। वर्ष 2003 का प्रथम दिन बुधवार था, तो वर्ष 2005 का अंतिम दिन क्या होगा।
देखिए यहाँ पे 2003 जो है वे ऑड ऑर्डिनरी ऑर्डिनरी ईयर है, ठीक है, साधारण वर्ष है। जो इसके बाद अगला आएगा 2004, वो क्या हो जाएगा, लीप ईयर होगा। तो लीप ईयर में ऑड डेज यानी विषम दिवस कितने होते हैं, विषम दिवस दो होते हैं, ठीक है। विषम दिवस कैसे निकालते हैं, जैसे साधारण दिन होता है तो उसमें कितना होता है, तीन सौ पैंसठ होते हैं, तीन सौ पैंसठ, ठीक है। अब इससे हम क्या करते हैं, सात से भाग दे देते हैं। जब सात से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए सात पचे पैंतीस, एक बच्चा सात दूनी चौदह, ठीक है, बावन आया और एक दिन एक शेष रह गया, ठीक है। ये कौन सा था, साधारण वर्ष था। अब ये अगर तीन सौ छाछठ हो जाता तो वहाँ पे क्या हो जाता, ये ऑर्डिनरी ईयर साधारण वर्ष, और ये लीप ईयर, लीप ईयर में दो शेष बचता है, ठीक है। अब देखिए 2003 है, 2004 में कितना बचेगा शेष, दो, 2004 आएगा इसके बाद, तो 2004 में देखिए दो दिन। अब देखिए 2005 आएगा, 2005 में ऑर्डिनरी ईयर है यानी साधारण वर्ष, वहाँ पे एक दिन बढ़ेगा, यानी टोटल कितना दिन बढ़ा, तीन दिन बढ़ा, ठीक है। अब देखिए तीन दिन बढ़ा है और दिया कितना है, बुधवार से है, तो बुधवार से तीन दिन जोड़ लीजिए, एक आएगा बृहस्पतिवार, दूसरा शुक्रवार और तीसरा शनिवार, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, शनिवार। तो ये थे हमारे आज के प्रश्न। हमें लगता है कि आपको समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिए और सब्सक्राइब अगर नहीं किया है आप लोगों ने तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी प्लेलिस्ट आप चेक कर लिया कीजिए, उसमें बहुत ढेर सारे वीडियोज़ हैं, हर पार्ट का मैंने अलग अलग प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। आपको सारे सेक्शंस के वीडियोज़ यहाँ पे मिल जाएंगे। और जहाँ तक है तीस तारीख तक मैं आप लोगों का सारा सिलेबस ख़त्म करा के आपको एक तारीख से पंद्रह तारीख तक खूब ढेर सारी प्रैक्टिस कराऊंगा। तो तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।